ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की लेटेस्ट जानकारी के लिए Car Mere Yaar सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को पुश करें ताकि वीडियो जैसी ही अपलोड हो आपके पास पहुँच सके।
Car Mere Yaar में आज के एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज बात करते हैं Honda की तरफ से पेश की जाने वाली एक गाड़ी जो कि hatchback है। इसका इंडिया में अनावरण हो सकता है, थाईलैंड में दिखाई जा चुकी है, रोड टेस्ट पे चल रही है, कैमी फ्लैश गाड़ी है ऑब्वियसली। तो ये गाड़ी कैसी है, क्या इंडिया में आ सकती है या इंडिया में आएगी तो कौन सा प्लेटफॉर्म होगा और कौन सी स्पेस, कौन सी जगह घेरेगी ये गाड़ी। तो चलिए दोस्तों, आज इसके बारे में बात शुरू करते हैं। दोस्तों, होंडा सिटी के ऊपर बनाई गई एक hatchback थाईलैंड में रोड टेस्ट की पाई पाई गई है और इंडिया के अंदर भी उसके आने की उम्मीद है। उस गाड़ी के अंदर कहाँ पे वो गाड़ी आके टिकेगी, कौन से उसके इंजन्स होंगे, उसके बारे में बात करते हैं। इंजन की पहले मैं बात करता हूँ। पहले इंजन होगा दोस्तों, उसके अंदर जो कही जा रही है बात की 1.0 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन जो 120 bhp की पावर एक सौ तिहत्तर एनएम की टॉर्क के साथ जनरेट करेगा, बेहतरीन पावर जनरेट करेगा। वैसे एक ट्रेंड बन गया कि एक पावर वाला इंजन या एक ड्राइव के लिए, पर्टिकुलर ड्राइव के लिए पैदा किया गया एक इंजन हर एक गाड़ी हर एक सेगमेंट के अंदर कोई ना कोई पेश करती है। जैसे कि आर एस पेश किया गया था बलेनो के अंदर, उसके बाद Hyundai ने तकरीबन अपनी सारी ही सीरीज़ के अंदर, चाहे वो वरना हो, चाहे वो वेन्यू हो, चाहे वो क्रेटा हो, हर एक के अंदर ये एक इंजन पेश किया है। और अगर दूसरी तरफ देखें तो होंडा सिटी के अंदर भी वैसा ही है और सिटी की hatchback आएगी उसके अंदर भी ऐसा ही होगा। एक इंजन होगा 1.0 लीटर का टर्बो चार्ज, एक होगा नेचुरली एस्पिरेटेड नॉर्मल जो इंजन है इसका 1.5 लीटर का मैनुअल ट्रांसमिशन में और सीवीटी ट्रांसमिशन के अंदर भी आएगा जो सेवन स्पीड का होगा, जो अपने सेगमेंट में एक हिसाब से कहें कि सबसे ज़्यादा पावरफुल होगा। और तीसरा जो इंजन है दोस्तों वो है फ़िलहाल में जो पेश किया गया है जैज़ के अंदर चौदह सौ अठानवे सीसी का इंजन आता है, अठानवे पॉइंट सिक्स बी एच पी की पावर दो सौ एन एम की टॉर्क के साथ जनरेट करता है, जिसकी माइलेज की भी अगर बात करें तो अच्छी खासी माइलेज की भी क्लेम की जाती है और माइलेज ये इंजन दे भी देता है। 22 से लेकर 24 तक की माइलेज आराम से ऑन रोड प्रैक्टिकल कंडीशंस के अंदर दे देता है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं इस गाड़ी की तो ये कहाँ के बैठेगी, तो ये प्रीमियम hatchback के तौर पे इंडिया के अंदर भी पेश की जाएगी और थाईलैंड में भी वैसे ही पेश की जा रही है। अभी इंडिया में प्रीमियम hatchback के नाम पे सिर्फ दो ही प्रबल दावेदार हैं, जिनको कि आई ट्वेंटी और बलेनो के नाम से जानते हैं हम। तीसरी जैज़ है, लेकिन वो जायज़ नहीं है। उसका कारण क्या है कि उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हटा दी गई हैं। बहुत सारे फीचर्स ऐसे थे जो हटा दिए गए हैं। मैजिक सीट्स जैसा ऑप्शन था उसके अंदर, वो हटा दिया गया है। Honda की जो टेंडेंसी है काम करने की, वो मेरे को समझ नहीं आई कि कैसी है कि सात, सवा सात लाख रुपए से एक प्रीमियम hatchback को शुरू कर रहे हो, जहाँ की दौर है पाँच और साढ़े पाँच लाख रुपए के बीच में दोनों कंपनीज अपनी गाड़ियाँ दे रही हैं। उधर से ग्लांजा है, वो भी आप बलेनो ही मान के चलिए, लेकिन पाँच और छः लाख के बीच बीच में इनके सारे वेरिएंट जो हैं पेट्रोल डीजल के तकरीबन शुरू हो जाते हैं। बलेनो में खैर पेट्रोल ही आता है, डीजल नहीं आ रहा, लेकिन पेट्रोल इंजन भी इसका सात सवा सात लाख सात लाख से कम नहीं है। तो क्या ये गाड़ी इसको रिप्लेस करेगी? मेरा मानना ये है दोस्तों कि अभी फ़िलहाल के लिए अगर मैं देखूं तो डायमेंशन के हिसाब से देखूं तो तीनों के अगर डायमेंशन देखें, length, width, height, wheel base और ग्राउंड क्लियरेंस। लेंथ की पहले बात करता हूं दोस्तों, तीनों की गाड़ियों का कंपैरिजन एक बार देख लेते हैं। जो अभी के लिए फ़िलहाल जैज़ आ रही है इंडिया के अंदर, उसका मुकाबला आई ट्वेंटी का और जैज़ का मुकाबला करके देखते हैं। तीनों गाड़ियों के अंदर दोस्तों लेंथ की अगर बात करूं तो जैज़ की लेंथ है थ्री नाइन फाइव फाइव, वहीं पे बलेनो की लेंथ है थ्री नाइन नाइन फाइव और आई ट्वेंटी की लेंथ है थ्री नाइन एट फाइव, यानी कि सबसे कम लेंथ वाली गाड़ी है जैज़। विड्थ की अगर बात करूं तो वन सिक्स नाइन फोर है जैज़ की, बलेनो की सतारह सौ पैंतालीस है और सतारह सौ चौंतीस है आई ट्वेंटी की, यानी कि यहाँ पे भी सबसे पीछे है जैज़। अगर मैं बात करूँ हाइट की तो पंद्रह सौ चौवालीस है जैज़ की, पंद्रह सौ दस है बलेनो की और पंद्रह सौ पाँच है आई ट्वेंटी की, यानी कि यहाँ पे सबसे ऊपर है जैज़। व्हील बेस की अगर बात करूँ तो पच्चीस सौ तीस व्हील बेस है जैज़ का, पच्चीस सौ बीस है बलेनो का और पच्चीस सौ सत्तर है आई ट्वेंटी का जो अभी आ रही है। तो यानी कि यहाँ देखें तो सेंटर में बैठती है दोनों गाड़ियों के, पच्चीस सौ बीस से बलेनो से दस एम एम ज़्यादा है और चालीस एम एम कम है आई ट्वेंटी से। बूट स्पेस की अगर बात करूं तो थ्री फाइव फोर सबसे ज़्यादा बूट स्पेस के साथ ये गाड़ी हमारे सामने है। बलेनो की अगर बात करूं थ्री थ्री नाइन बूट स्पेस है उसका और आई ट्वेंटी का बूट स्पेस दो सौ पचासी लीटर का है। अगर बूट स्पेस के हिसाब से देखो तो काफ़ी बड़ी ये गाड़ी हमारे सामने आती है। इसी के बेस के ऊपर बनाई गई गाड़ी डब्ल्यू आर वी, जो कि ठीक ठाक सक्सेसफुल है, लेकिन जैज़ को कोई नहीं पूछ रहा। तो मेरे हिसाब से जो ये गाड़ी आएगी इससे थोड़ी सी लेंथ में बड़ी होगी। मैं इस ये कंपैरिजन आपको मैं तभी दिखा रहा हूँ ताकि इसकी लेंथ और विड्थ इससे ज़्यादा होगी, तीन पर्सनस की बैठने के पीछे जगह भी बन जाए, हेड रूम, नी रूम और शोल्डर रूम भी अच्छा बन जाए। इसलिए ये गाड़ी बेसिकली डिज़ाइन जो पेश किया जाएगा वो आई ट्वेंटी और बलेनो को मुख्य तौर पर रखते हुए उस हिसाब से बनाया जाएगा। और अगर फ्रंट की फेशिया की बात करूं तो तकरीबन नब्बे प्रतिशत गाड़ी उठाई जाएगी HONDA CITY के फेशिया से, जो अब नहीं आएगी। उसके बाद अगर रियर में बात करूँ तो कहीं ना कहीं जैज़ का भी रियर ठीक ठाक है, लेकिन उससे थोड़ी बेहतर होगी ये गाड़ी।
नई आने वाली बलेनो या आई ट्वेंटी के जैसा कुछ इसका एक्सटीरियर और रियर भी होगा, ताकि एग्रेसिव सी लुकिंग वाली गाड़ी के प्रीमियम hatchback हमारे सामने पेश की जा सके। और जैज़ की अगर मैं बात करूँ तो मेरे हिसाब से इसके लोअर वेरिएंट निकाल के इसको एक नीचे के सेगमेंट में रखने वाली गाड़ी को रखेंगे, जहाँ पे मुकाबला होगा इसका स्विफ्ट और बाकी सब गाड़ियों से, स्विफ्ट, फीगो, नियोस, इन सारी गाड़ियों से मुकाबला होगा। थोड़ा इसको चेंज कर देंगे, क्योंकि अगर HONDA CITY HATCHBACK नाम दे, अगर देखें तो HONDA सिटी ने अपना एक बहुत अच्छा मुकाम बनाया है, नाम बहुत अच्छा बनाया है। एक मुकाम को अपने मेंटेन कर रखना बहुत बड़ी बात होती है, जो कि HONDA सिटी ने बड़े अच्छे तरीके से किया है इस चीज़ को। किसी भी चीज़ की अगर बात करें, चाहे वो सिविक हो या एकॉर्ड हो, लेकिन HONDA सिटी का एक प्रेस्टीज है, एक नाम है, बड़े अच्छे तरीके से इसका नाम लिया जाता है ड्यूरेबल और रिलायबल गाड़ी के नाम पे। चाहे फीचर में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो, लेकिन इंजन की रिलायबिलिटी में एक प्रतिशत भी कहीं किसी को शंका नहीं होती। तो वैसा ही कुछ इमेज लेके ये गाड़ी चलेगी, उसका नाम लेके चलना चाहते हैं। रही बात जैज़ की, तो जैज़ एक बहुत पुराना नाम है इंडिया के अंदर, कारों के अंदर, प्रीमियम hatchback के अंदर सबसे पहली आई हैचबैक्स में से एक है ये, प्रीमियम हैचबैक्स में से। तो इसको रखना Honda के लिए एक घाटे का सौदा घर नहीं होगा, बशर्ते इसके जो वेरिएंट्स हैं वो थोड़े सस्ते कर दिए जाएं, थोड़े कम फीचर्स के साथ, कोई अच्छे से फीचर के साथ ठीक ठाक से जो हों उनके साथ एक वेरिएंट इनके निकाल दिए जाएं जो सस्ते हों, पाँच छः लाख रुपए के बीच में इसका बजट हो, और HONDA सिटी की जो hatchback आएगी वो थोड़ी सी इससे महंगी होगी। तो मेरे हिसाब से अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि दोनों गाड़ियाँ सर्वाइव कर पाएँ। फ़िलहाल के लिए जो जैज़ है मैंने आपको बताया जैसे कि उसके अंदर एक डीजल इंजन आता है 1.5 लीटर का, जो कि 98.6 bhp की पावर 200 एनएम की टॉर्क के साथ जनरेट करती है, और एक पेट्रोल इंजन के भी आता है इसके साथ ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का, 89 bhp की पावर 110 एनएम की टॉर्क के साथ जनरेट करता है। अब दोस्तों ये जो इंजन्स हैं ये इसके लिए ठीक ठाक से इंजन है, पेट्रोल इंजन तो ठीक ठाक है, लेकिन डीजल इंजन बहुत बेहतरीन है। थोड़ी सी हार्शनेस, थोड़ी सी एनवीएच लेवल्स कम है, लेकिन आगे मेंटेन किए जा सकते हैं। इसमें बहुत सारी गुंजाइश है, क्योंकि HONDA सिटी के अंदर बड़े अच्छे तरीके से मेंटेन किया गया है। तो उम्मीद है दोस्तों ये गाड़ी कुछ अच्छा कर पाएगी, इंडिया के अंदर जल्द लॉन्च की जाएगी। लॉन्च की मेरे को हिसाब से उम्मीद मेरे को ये है कि 2021 के लास्ट में कहीं फेस्टिव सीजन के नज़दीक ये गाड़ी कहीं आ जानी चाहिए इंडिया के अंदर, क्योंकि रोड टेस्ट के ऊपर सारी गाड़ी देख चुकी, देखा जा चुकी है थाईलैंड से यहाँ इंडिया में आने में कोई ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा अगर इंडिया में लाना चाहते हैं तो, क्योंकि कोई गैप इनके पास है नहीं फिल करने को। अभी सबसे सस्ती, सबसे रेगुलर गाड़ी इनके पास अमेज़ है, जो कि एक एंट्री लेवल सेडान है। उसके बाद सिटी आ जाती है, और उसके बाद सिविक कुछ अच्छा नहीं कर पा रही, सी आर वी कुछ अच्छा नहीं कर पा रही, डब्ल्यू आर भी ठीक ठाक से बिकती है। जो मिडल मैन के लिए जो गाड़ी हो, जो ज़्यादा महंगी गाड़ी ना हो, तो वो गाड़ी बनाना इनके लिए एक कंपलसरी हो गया है, ताकि सर्वाइवल की दौड़ में थोड़ा साथ में चल सकें ये। तो बताइएगा दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, आपको क्या लगता है कि ये गाड़ी इंडिया में आएगी? आएगी तो क्या-क्या और चेंज होने चाहिए इसके अंदर? सेफ्टी में वैसे तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ होता नहीं है, सेफ्टी में, फीचर्स में सब अच्छी होती है, पर्टिकुलर इंजन के अंदर बहुत रिलायबल गाड़ियाँ होती हैं इनकी।
तो बताइएगा दोस्तों ये वीडियो, ये अपडेट आपको कैसा लगता है और कमेंट्स के अंदर बताइए कि और क्या-क्या चेंजेस और क्या-क्या चीज़ें आपको उम्मीद है इस गाड़ी के साथ आने की, और साथ ही जैज़ के अंदर, जैज़ के लिए आप क्या लोग समझते हैं, तो इसके बारे में हम बात करेंगे, कमेंट्स में बात करेंगे। मेरे को आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतजार रहता है। सीट बेल्ट लगाकर आराम से ध्यान से गाड़ी चलाएं, सेफ रहें और तंदुरुस्त रहें। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद दोस्तों।